Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सिप्ला के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 1075.95 इसकी करंट प्राइस चल रही है और कंटिन्यूअसली हमें इसमें पिछले चार से पाँच दिन में कंटिन्यूअसली गिरावट देखने को मिल चुकी है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। देखिए दोस्तों, स्टॉक में जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन जो है बन चुका है वन से लेके वन तक का, क्योंकि स्टॉक जो है पहले भी इसी लेवल पर आने के बाद में यहीं से हमें ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिल चुका था। अभी देखिए यहाँ पे अगर हम देखेंगे थोड़ा सा ध्यान से तो आप यहाँ पे देख सकते हो स्टॉक जो है एग्जैक्टली इसी लेवल पर आकर जो है हमें कल के दिन में मतलब कि ऑलमोस्ट थर्सडे के दिन यहीं से सपोर्ट लेके ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका था। लेकिन फ्राइडे के दिन निफ्टी और बैंक निफ्टी में भी हमें गिरावट देखने को मिली, तो इसके चलते स्टॉक में भी जो है हमें गिरावट देखने को मिल चुकी थी। ये वाला जोन जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है इसी लेवल पर आने के बाद में स्टॉक को यहाँ पे मल्टीपल टाइम जो है बाय कर चुके हैं। अगर से आप यहाँ पे बाय करके इसमें फंस चुके हो, अटक चुके हो, तो अभी के लिए फिलहाल के लिए होल्ड करिए। अगर से 1060 के नीचे अगर कैंडल क्लोजिंग दे देती है तो इसमें फर्दर हमें गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ पे ये वाला जोन जो है इंपॉर्टेंट सपोर्ट का होने वाला है, तो हमें अगर से मंडे के दिन यानी कि कल के दिन यहाँ पे ग्रीन कैंडल सस्टेन कर जाती है तो अगेन फर्दर हमें जो है इसमें तेजी देखने को कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। ऊपर के साइड में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की बात करेंगे तो ये वाला जो जोन है वन वन फाइव जीरो से लेके वन वन फोर जीरो तक का ये वाला इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टॉक जो है अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये सपोर्ट पे आके ऊपर बाउंस कर चुका था, वैसे ही यहाँ पे रेजिस्टेंस पे आने के बाद में यहीं से हमें जो है मल्टीपल टाइम जो है गिरावट देखने को मिल चुकी है। अगर से आप यहाँ पे बाय करते हैं तो हमारा ऑलमोस्ट टारगेट इसमें ये वाला जोन बनेगा। अगर इसको भी ऊपर की ओर ब्रेकआउट दे देता है तो वन वन एट जीरो के हमारे लेवल जल्दी इसमें अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। फ्रेश एंट्री का प्लान कर रहे हो तो नीचे का एसएल लगा के ही इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करें। अगर से आप एवरेजिंग करना चाहते हैं तो भी बहुत ही बढ़िया लेवल पे स्टॉक आ चुका है, आप यहाँ से एवरेजिंग भी कर सकते हो। और अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देती है, आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करिए। और आप सबको हमारी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। ये साल आपकी ज़िंदगी में बहुत ही अच्छा हो, आप स्टॉक मार्केट से बहुत ही ज़्यादा अच्छे पैसे अर्न करें, ये हमारी उम्मीद रहेगी। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टिकर टेप वेबसाइट पर, वहाँ से चेक करते हैं इसका स्कोर कार्ड, लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। टिकर टेप वेबसाइट पर आ चुके हैं, स्कोर कार्ड डिस्कस कर लेते हैं। परफॉर्मेंस हमें इसकी एवरेज देखने को मिल रही है, वैल्यूएशन इसका हाई है, एवरेज ग्रोथ जो है एवरेज हमें देखने को मिल रही है, प्रॉफिटेबिलिटी इसकी हाई देखने को मिल रही है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंट्री पॉइंट भी एवरेज दिखाई दे रही है, ओवर प्राइस्ड भी नहीं है स्टॉक और ओवरबॉट जोन में भी अभी नहीं है। Uh, सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में चाहे लॉन्ग टर्म हो, शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री बनाते हो तो नो रेड फ्लैग देख के ही उसमें आप जो है एंट्री प्लान करिए। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो ईयर बाय ईयर जो है हमें कंपनी की बहुत ही अच्छी ग्रोथ यहाँ पे होते हुए दिखाई दे रही है। तो इसके लिए जल्दी स्टॉक में और भी अच्छे ऊपर के लेवल अच्छे होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की।
38 एनालिस्ट हमें यहाँ पे 71% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को भी ज़रूर लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।